नमस्कार दोस्तो मेरा नाम है मगंदैज बाजने वह बातकर ने वाला रहा है दोस्तों बंगला श़ा कहले होगा जो पाकिस्तान किका होरा है काशा कहले कि expect कौन से आर्मी है सर बोलुचिस्तान लिब्रेशन आर्मी उसने क्या कर दिया उसने पाकिस्तान के 102 सनिकों को निप्टा रिया बोला जाओ, सुर्ग जाओ, बात परुलो के पास चले जाओ, अब ऐसा बलोचिस्तान और पाकिस्तान में एक आत्गवादी संग्टन आ हो रहा है, जो जाता चर्चा में रहता है, TTP, तख्रीचे तालिबानी पाकिस्तान, अब ये क्या करते हैं, जो तख्रीचे तालिबानी उसी रहा पे चल दिया है, अब पोता ने कहा किया, यहाँ भी आप देख सकते हो, दखेर टेकर गोर्मेंट इन बांगलादेश, यह कुँआ मैया, इनको आप जानते ही हो, मुहमद यूनुस्थान, इन्हों ने कहा कर दिया, टेरर ग्रूप के जो चीफ थे, उसको क्या कर दिया, बरी कर दिया, पे रोल पे, जाओ, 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 जहाँ बन करें, उधर क्या करो, बंक पोड़ करके आजा, अब उसका नाम क्या है, इनको देखे, यह, इनको जराम इ इसके साथ में है, अलकाइदा के साथ में, तो अलकाइदा वाले हैं यह, कनेक्शन इनका अलकाइदा से है, और इनकी गुवर्मेंट ने क्या कर दिया, इनको पेरोल पे छोड़ दिया, बहला जाओ, जहाँ मन करें, बंप खोड़ करके आजाओ, तो सरी, एक सवाल उठता ह अब जब बुलते हैं, सेख हसीना थी, तो ऐसे कभी निईस सुनने को नहीं आती थी, अब यह जैसे केरटे कर आ गये, तो ऐसी निईस सुनने को आ रही है, उसका रीजन एक बुलते हैं, बहुत खास रीजन है, एक नरेट्व बना दिया गया है, चाहे वह मैं पाकिस्तान क बहुत बढ़ें काम करें मतलब यह सिर्फ यही चाहते हैं कि किसी पी तरीके से भारत को निच्छा दिखाया जाए भारत को गाली देजाए इनको खुशी हुटी है इनको और कुछ लेना देना नहीं हमांगे को सब्सकियार गेंगे और शेका से अनने रंड़ कर दो अगेस्ट मार्तिर गरता ने साड में 20,000 डॉलर लेलो तुम्हारे आप फ्लट आगया था न लेलो 20,000 डॉलर ये लेलो लेलो अब ये पोल रहे हैं मिया कि आप क्या करो चाइना सो बोला सुनार पैनल लगा दो हमारे यहां पर यह कर तो भीग बागना चालू हो गया आगे रस्ते पे अब चाइना इंको क तो खुश हो खुश हो ओच अच्छा नहीं हो खुश हो अब यहां पे देखे एक पूरा पूरा संगठन बोलते पूरी तरह से एक्टिव हो गया है तो जैसे देखिए सेख हसीना को जैसे बोलते है ना तक्ता पलट किया गया उनका तो उसमें खास हाथ किसका था बांगलादेश जमाते इसलाम है अपो ज्या लगता है यह इस्टुडेट्स लोग ने बोलते है ना प्रोटेस्ट किया और इसे एक हसीना के सरकार गई ना इसको फंडिक करने का मकोन उसको फंडिक करने का का मैशिका का दिक लगता है अमेरिख करता है अमेरिका जीद हाजंग में जो और बहुत भादियों को प्रिजनर को बना जाओma तुम भी आजाद हो जाओं पहुं भी आजाद हैं। आप सुचों कितना महनत करकर के बोलते हैं ना सरकार ने और भारत सरकार ने भी बहुत सारे ऐसे टर्रीनिस्ट को पकड़वाया था बांगलादेश के अंदर इसके रिए कितनी प्लानिंग, कितना रिसोर्सस खर्चा हुआ था, कितना टाइम तो बहुत जड़िए आप कोलते हैं, आने समय में आप य। दिखोगे कि बांगलादेश के حالons इतनी जाए खराब है कि आप सूच भी नहीं सकते हो कि बांगादेस में बस यही है, इंडिया के बारे में घलत बोलो, मोधी के बारे में घलत बोलो, कि आप सही हो, अब इंडिया के बारे में अच्छा बोल दिया है, तुम तो बेस्ट रोई हो गया हो, बांगादेस में यही है, और पाकिस्तान को बही है, पाकिस्तान का बंदा अब उसके साथी सार अगर मैं बात करो उनके ये चीप थे किसके अंसुरुला पंगाला टीम अब उसमें क्या हो था कि पिछले कुछ सालों में दब 2024 में भी इन्होंने क्या गिया था दो आतंगवादियों को क्या किया गिया था पकड़ा गया था, कहां पे जिनका नाम गया था बहार मिया और रेरली मिया, इनको अरेश्ट किया था, गुहाडी रेडिस्टेशन में, कहां पे आसाम में, और उसके पिछले साल में बहुत सारे अरेश्ट हुए थे, जितने connection पाये गए ना, ये ABT team के ही पाये गए, कि इनक से connection भी है, अब बांगलादेश में बोलते है ना, एंटी इंडिया बोलते है ना, चल रहा है process, आप मैंने आपको पहले ही बताया है कि अगर कोई growth कर ले तो भारत में growth किया ना, अपने यां दुस्मन बन गए, कौन बांगलादेश तो पाकिस्तान, कि हम तो एक ही थे, इं पाकिस्तान वाले जो लोग बोलते है ना, आवाज उठाते थे, शेख हसीना बना करके शूप के साथ पी जान दी थे, अब यहां पर क्या होगा एक अलगी narrative बनाया गया कि बांगलादेश में बोलते है ना, शेख हसीना की सरकार इसलिए है, कि पूरा इंडिया क्या कर रहा यह नहीं करेंगे, ठीक है बाई मत करी गंगा तुमको बोल रहे है, लेकि हमारे देश के पारे में कुछ बोलो मत ना, आप आप देख सकते हो कि पाकिस्तान और बांगलादेश दोनों रोते रहते हैं, पाकिस्तान में अगर इंटरनेट शलो चलेगा तो, इंडिया ने किय इंडिया ने कोई टेक्नोलोजी लगा दिया है, हमारा सर्वर क्या हो गया है, अब बांगलादेश में पार आ जाएगी, तो भी भाईया यह बोले कि हाँ, यह इंडिया ने किया, इंडिया ने अपना डैम बोल दिया, बिना बताया, पुरा बांगलादेश बाग गया, पाकिस्तान से आतमवादी क्या कर रहे हैं, भारत के अंदर आ रहे हैं, अब वही चीज़ आपको देखने को मिलेगा, कि बांगलादेश से कुल देर आतमवादी भारत के अंदर इम्ट्री कर रहे हैं, जिस तरह से हम पाकिस्तान से पारिसान थे, अब उसी तरह से हम उने बाले बाले सांगे से बांगलादे से